मैं प्रकाश आपका स्वागत करते हैं आपके अपने currentHeaven के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज है 30 मई। 30 मई 2021 से जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन बने हैं वह तो डिस्कस करेंगे ही, प्लस उसके साथ स्टैटिक जीके और लास्ट तक अगर बने रहते हैं आप तो लास्ट में एक ऐसा टॉपिक लिया जाता है जो आपके सारे एग्जाम्स के लिए बिल्कुल महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो दोस्तों आप लास्ट तक जरूर बने रहेंगे और ये सारे एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण रहता है क्योंकि आपको पता है UP triple S C P E T exam भी कराने वाली है, वहाँ के लिए तो बिल्कुल महत्वपूर्ण रहने वाला है। आप ध्यान से लास्ट तक बने रहेंगे क्योंकि यहाँ से करंट अफेयर से दस दस क्वेश्चन सारे एग्जाम्स के लिए फिक्स होते हैं, इतना तो मान के चलिए। रेलवे, एसएससी, बैंक, यूपीएसआई, इस सब में तो 20 से 25 क्वेश्चन तक आने की संभावनाएँ होती हैं। तो चलिए हम आज का क्वेश्चन स्टार्ट कर लेते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने सेहत ओपीडी पोर्टल लॉन्च किया है? आपको यह बताना है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने सेहत ओपीडी पोर्टल लॉन्च किया है? दोस्तों ये लॉन्च करने वाले हैं राजनाथ सिंह। राजनाथ सिंह दोस्तों हमारे, आपको पता है दोस्तों, रक्षा मंत्री हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से services e health assistance and tele consultation OPD से बोलते हैं, ओपीडी पोर्टल लॉन्च किया है। पोर्टल का मुख्य उद्देश्य सेवारत सशस्त्र बलों के कर्मियों, दिग्गजों और उनके परिवारों को टेलीमेडिसिन सेवाओं को प्रदान करना है। दोस्तों पोर्टल के बारे में थोड़ा सा कुछ जान लेते हैं। इस पोर्टल में क्या-क्या बातें कही गई हैं, जैसे टेलीमेडिसिन सेवाओं का लाभ उठाने के लिए पोर्टल को H T T P S S E H यानी कि सेहा टॉप्ड डॉट इन पर एक्सेस किया जा सकता है। ये एक तरह से यह सरकार का एक लिंक है, इसके थ्रू आप एक्सेस कर सकते हैं। सेहत ओपीडी पोर्टल उन्नत सुरक्षा सुविधाओं के साथ अंतिम संस्करण है। परीक्षण संस्करण अगस्त 2020 में लॉन्च किया गया था। यह बीटा संस्करण पर पैंसठ सौ से अधिक चिकित्सा परामर्श पहले ही किए जा चुके हैं। दोस्तों ये चीज़ें याद रखेंगे। यहाँ पे बात हुआ है केंद्रीय मंत्री का, तो केंद्रीय मंत्री हमने आपको बहुत बार डिस्कस किया है, आज फिर डिस्कस करते हैं। जैसे सड़क परिवहन एवं राजनाथ राजमार्ग मंत्री कौन है दोस्तों, बता देंगे। राजमार्ग मंत्री आपके नितिन जयराम गडकरी जी हैं। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री कौन है, तो नरेंद्र सिंह तोमर जी हैं। जैसे बात करें मुख्य उपभोक्ता कार्य, खाद्य एवं सार्वजनिक और फिर या फिर रेलवे मंत्री कौन है, तो बता देंगे पीयूष गोयल जी। शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल जी। रसायन एवं उर्वरक मंत्री तो डीवी सदानंद गौड़ा जी। जनजाति कार्य मंत्री तो बता देंगे अर्जुन मुंडा। दोस्तों इन सब के आगे आप इनका मंत्रालय लगाकर इनको याद करिए। जैसे अगर बात करें मुख्तार अब्बास नकवी तो याद करिएगा अल्पसंख्यक कार्य के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी, इस तरह याद करेंगे तो कभी नहीं भूलेगा। जब भी इनका चर्चा हो तब आप इनके आगे इनका मंत्रालय जरूर से याद करके लगाकर बोलेंगे। जैसे बात करें गजेंद्र सिंह शेखावत तो बोलेंगे जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत, इस तरह बोलेंगे। जैसे बात करें अमित शाह तो गृह मंत्री अमित शाह, इस तरह बोलेंगे। निर्मला सीतारमण तो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण। राजनाथ सिंह तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह।
एस जयशंकर तो बोलेंगे विदेश मंत्री एस जयशंकर, इस तरह बोलेंगे तो हमेशा याद रहेगा। जैसे कपड़ा मंत्री और महिला एवं बाल विकास मंत्री तो स्मृति स्मृति ईरानी जी हैं, इनको कैसे बोलेंगे? ऐसे बोलेंगे कपड़ा मंत्री और महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी, इनका नाम ऐसे बोलेंगे आप। इनका सिर्फ स्मृति ईरानी आप नाम नहीं याद करेंगे, इनके मंत्रालय के साथ याद करेंगे। जैसे खेल मंत्री किरण रिजिजू, खाद्य संस्करण प्रौद्योगिकी मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी, कानून एवं न्याय मंत्री रविशंकर प्रसाद, कोयला एवं खान मंत्री प्रहलाद जोशी, संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी, पशुपालन डेयरी और मत्स्य पालन मंत्री गिरिराज सिंह। वर्तमान में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय किसके पास है? तो डॉक्टर हर्षवर्धन। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री धर्मेंद्र प्रधान, पर्यावरण एवं जलवायु मंत्री प्रकाश जावड़ेकर। इस तरह याद करेंगे तो हमेशा के लिए चीजें याद रहेंगी, आपको कभी नहीं भूलेगा दोस्तों ये सारी चीजें। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। हाल ही में अशोक कुमार टोक्यो ओलंपिक में कुश्ती में अंपायरिंग करने वाले रेफरी बने हैं, यह किस देश के हैं आपको यह बताना है दोस्तों, यह किस देश के हैं दोस्तों। अगर बात करें यह भारत के पहले ऐसे रेफरी होंगे जो कि ओलंपिक में कुश्ती अंपायरिंग करेंगे दोस्तों। याद रखेंगे भारत में ऐसा कारनामा करने वाले भारत के ये पहले व्यक्ति हैं। अगर यहाँ पे बात हुआ है ओलंपिक के बारे में तो ओलंपिक के बारे में सब कुछ बताते हैं आपको, ध्यान से सुनिएगा। आधुनिक ओलंपिक खेल प्रतियोगिता का आरंभ जो हुआ था अठारह सौ छियानवे से हुआ था दोस्तों, याद रखेंगे अठारह सौ छियानवे से हुआ था। हेडक्वार्टर इसका कहाँ पे है ओलंपिक का दोस्तों? लोसाने, लोसाने स्विट्जरलैंड में पड़ता है। ओलंपिक का जो आदर्श ध्वज है दोस्तों उसकी शुरुआत कब हुई थी तो बता देंगे 1913 से हुआ था दोस्तों। ओलंपिक का जो उद्देश्य है दोस्तों वह है सीटीएस, अल्टियस, फोर्टियस, मतलब तेज, ऊंचा और बलवान दोस्तों, याद रखेंगे। ओलंपिक मशाल जलाने की शुरुआत 1928 से हुआ था। ओलंपिक खेलों में शपथ ग्रहण करने की जो बात हुई थी यानी कि स्टार्ट हुआ था 1920 से हुआ था, याद रखेंगे। जो हम लोग ओलंपिक टीवी पर देख, देख पाते हैं उसकी शुरुआत कब हुई थी, मतलब टीवी पर देखने की शुरुआत कब हुई थी, 1960 से हुआ था दोस्तों, याद रखेंगे। दोस्तों अगर बात करें, अ, 2016 में जो ओलंपिक हुआ था कहाँ पे हुआ था तो बता, बता देंगे ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में। 2020 में होने वाला था टोक्यो में, लेकिन 2021 के लिए इसे स्थगित कर दिया गया। अब जापान में होगा, इसको याद रखेंगे दोस्तों। 2024 में पेरिस फ्रांस में होगा, 2028 में लॉस एंजलिस, अ, यूएसए में होगा और 2032 में हमारे भारत में इसका आयोजन होगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। हाल ही में वन धन योजना को लागू करने के लिए ट्राइफेड ने किसके साथ साझेदारी की है, आपको यह बताना है। पहले तो यही जान लीजिए ट्राइफेड का फुल फॉर्म क्या होता है। ट्राइफेड का फुल फॉर्म होता है दोस्तों the tribal cooperative marketing development federation of India. तो जो ट्राइफेड है इसकी स्थापना जो हुआ था कब हुआ था तो बता देंगे यह हुआ था दोस्तों 1987 में हुआ था, याद रखेंगे। और इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा बता देंगे नीति आयोग। नीति आयोग के साथ ट्राइफेड दोस्तों ये साझेदारी किया है वन धन योजना को लागू करने के लिए, ये चीज़ें याद रखेंगे। अब उन्नीस सौ सत्तासी में ट्राइफेड दोस्तों इसका स्थापना होता है, लेकिन लागू कब से होता है, शुरुआत इसका काम करने का शुरुआत कब से होता है तो बता देंगे एक साल बाद 1988 से होता है।
दोस्तों यहाँ पे ट्राइफेड को हिंदी में क्या कहते हैं? भारतीय जनजाति सहकारी विपणन विकास संघ। तो आपको पता होना चाहिए भारतीय जनजाति जो मंत्री हैं वह कौन है दोस्तों? अर्जुन मुंडा जी हैं, अभी हमने डिस्कस किया। दोस्तों जो यहाँ पे नीति आयोग की बात हुआ है तो नीति आयोग के बारे में भी आपको जानना चाहिए दोस्तों। एक बात पहले और जान लेते हैं, जो ट्राइफेड इसका मुख्य कार्य क्या है तो बता देंगे आदिवासी लोगों द्वारा जंगल से एकत्र किए गए या फिर इनके द्वारा बनाए गए जो उत्पाद हैं को बाजार में सही दामों पर बिकवाने की व्यवस्था करता है दोस्तों यह संस्था, याद रखेंगे दोस्तों। अगर बात हुआ है नीति आयोग का यहाँ पे, तो नीति आयोग का मैंने कि पहले के नीति का फुल फॉर्म क्या है तो बता देंगे national institution for transforming India. दोस्तों जो नीति आयोग है ये हमारे पंचवर्षीय योजना के प्लेस पर मतलब रिप्लेस करके यह आया था, याद रखेंगे। इसकी स्थापना 1 जनवरी 2015 का होता है, आ, हुआ था। अगर दोस्तों पूछा जाए इसके अध्यक्ष कौन होते हैं तो हमारे देश के प्रधानमंत्री यानी कि इस समय जो अध्यक्ष हैं नरेंद्र मोदी जी हैं। जो नीति आयोग है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है बता देंगे नई दिल्ली में है। उपाध्यक्ष इस समय राजीव कुमार जी और सीईओ यानी कि chief executive officer Amitabh Kant ji हैं। इतनी बातें आप यहाँ से याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में वियना स्थित आईएनसीबी के अध्यक्ष कौन बनी हैं दोस्तों? कौन बनी है यहाँ पर तो बता देंगे, यह बनी है दोस्तों जगजीत पवाड़िया। कौन बनी है दोस्तों? जगजीत पवाड़िया जी बनी है दोस्तों आईएनसीबी के अध्यक्ष, याद रखेंगे दोस्तों। यहाँ पे आईएनसीबी और जगजीत पवाड़िया के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं दोस्तों। पहले हम बात करते हैं भारत के पूर्व नारकोटिक्स आयुक्त और भारतीय राजस्व सेवा सीमा शुल्क के एक सेवानिवृत्त अधिकारी जगजीत पावड़िया या फिर पवाड़िया, दोनों बोला जा सकता है इनको, क्योंकि नेम में थोड़ा सा इंग्लिश नेम में पावड़िया पवड़िया दोनों बोल सकते हैं, कि अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड यानी कि आईएनसीबी। तो पहले ये याद रखेंगे आईएनसीबी का जो फुल फॉर्म है क्या है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड की अध्यक्ष चुनी गई है अभी, याद रखेंगे। दोस्तों वियना की बात हुआ है तो वियना किसका कैपिटल है तो बताया ऑस्ट्रिया का, ऑस्ट्रिया का कैपिटल है वियना दोस्तों, जो कि एक यूरोप की कंट्री है, आपको पता होना चाहिए दोस्तों। यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड का मुख्यालय कहाँ पर है तो बता देंगे वियना ऑस्ट्रिया में है। अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड के अध्यक्ष कौन इस समय है तो बता देंगे कार्नेलिस पीडी जोनचेरे, याद रखेंगे। अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड की स्थापना कब हुआ था तो बता देंगे 1968 में हुआ था दोस्तों। इतनी बातें आप यहाँ से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आईसीआईसीआई बैंक, बैंक अपने पॉकेट्स डिजिटल वॉलेट यूपीआई से जोड़ने के लिए किसके साथ साझेदारी की है तो आपको यह बताना है। तो बता देंगे दोस्तों यह साझेदारी एनपीसीआई के साथ किया है दोस्तों। एनपीसीआई का फुल फॉर्म क्या है तो बता देंगे national payment corporation of India, national payment corporation of India दोस्तों, ये चीज़ याद रखेंगे। दोस्तों यहाँ पे बात हुआ है आईसीआईसीआई बैंक का, तो आईसीआईसीआई का फुल फॉर्म क्या है तो बता देंगे industrial credit and investment corporation of India. इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। इसके एमडी और सीईओ दोस्तों संदीप बख्शी जी हैं। इसका टैगलाइन महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे, हमें है ना ख्याल आपका, हमें है ना ख्याल आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत की पहली महिला उड़ान परीक्षण इंजीनियर कौन बनी है दोस्तों? यह महत्वपूर्ण है क्योंकि जब भी पहली महिला की बात होती है तब बिल्कुल भी महत्वपूर्ण हो जाता है, इसको आप याद रखेंगे डायरेक्ट दोस्तों। यह बनी आशिता वी ओलेटी। कौन बनी है दोस्तों? आशिता वी ओलेटी। यह बनी है पहली महिला बनी है दोस्तों उड़ान परीक्षण इंजीनियर, याद रखेंगे उड़ान परीक्षण इंजीनियर बनी है दोस्तों। याद रखेंगे दोस्तों यहाँ पे बात हुआ है उड़ान परीक्षण यानी कि हमारे एयरफोर्स से रिलेटेड बात हुआ है। तो यहाँ पे एयर चीफ मार्शल कौन है हमारे? तो बता देंगे राकेश कुमार सिंह भदौरिया दोस्तों। दोस्तों अगर बात किया जाए भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है तो 8 अक्टूबर को मनाया जाता है, याद रखेंगे दोस्तों। अगर बात किया जाए भारतीय वायुसेना की स्थापना कब हुआ था तो बता देंगे 8 अक्टूबर 1932 को हुआ था। भारतीय वायुसेना का मुख्यालय नई दिल्ली में। वैसे तीनों जितने भी हमारे सेनाएं हैं दोस्तों तीनों का मुख्यालय नई दिल्ली में ही है, याद रखेंगे, है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों यह क्वेश्चन महत्वपूर्ण रहने वाला है। अलका रघुवंशी का निधन हो गया। दोस्तों जितने भी निधन होते हैं उसको आप एक तरफ लिखा करिए जिससे कि आपको रिवीजन करने में प्रॉब्लम्स ना क्रिएट हो। तो ये चीज़ें अगर अपनाएंगे तो बहुत ज़्यादा आप जल्द ही रिवीजन कर सकेंगे अपने नोट्स से, तो याद रखेंगे दोस्तों। दोस्तों जो इनका निधन हुआ है यह क्या थी आपसे यह पूछा गया है तो बता देंगे लेखक और कला क्यूरेटर थी दोस्तों। ये लेखक और कला क्यूरेटर थी जिनका हाल ही में निधन हुआ है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। हाल ही में महामारी के बीच बाल अधिकारों के लिए धन जुटाने के लिए एक नई पुस्तक किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? यह पुस्तक किसके द्वारा लॉन्च किया गया है आप जरूर बताएंगे दोस्तों। तो बता देंगे आदित्य गुप्ता जी के द्वारा लॉन्च किया गया है पुस्तक दोस्तों। किसके द्वारा? आदित्य गुप्ता जी द्वारा यह लॉन्च किया है दोस्तों। दोस्तों इसमें यह चर्चाएं की गई हैं कि यह जो है एक पहल स्टार्ट की है दोस्तों। यह एक तरह से बिजनेसमैन है दोस्तों। इन्होंने एक पहल स्टार्ट किया है कि लगभग जो कोरोना से पीड़ित व्यक्ति हैं उनके लिए 1 करोड़ रुपए जुटाना, कलेक्ट करना दोस्तों, इस पहल के थ्रू यह कलेक्ट करके उनके लिए दान देंगे। इस तरह का इन्होंने कार्यक्रम स्टार्ट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने नई स्मार्ट किचन योजना लॉन्च की है दोस्तों? किस राज्य ने? तो बता देंगे केरल राज्य ने दोस्तों। केरल राज्य ने नई स्मार्ट किचन योजना का शुरुआत किया है। यहाँ पे बात हुआ है केरल का, तो केरल के बारे में सब कुछ बताते हैं आपको। केरल का कैपिटल तिरुवनंतपुरम। अभी हाल ही में केरल के फिर से सीएम जो चुन लिए गए हैं, बनाए गए हैं, बना देंगे पिनराई विजयन। गवर्नर यहाँ के आरिफ मोहम्मद खान है। यहीं पर दोस्तों प्रोजेक्ट के फोन का ऐलान किया गया था, जो कि गरीबी रेखा से जो नीचे हैं उनके लिए नेट की सुविधा की जाएगी इसके थ्रू। तिरंगा पहल यहीं पे शुरू हुआ था, रैपिड स्क्रीनिंग तिरंगा पहल से। कोविड नाइन्टीन रोगियों की सेवा के लिए दोस्तों यहाँ पे कर्मी और बोट रोबोट लॉन्च हुआ था। ब्रेक द चैन कार्टून अभियान यहीं पे स्टार्ट हुआ था। अनाईमुडी सोलह, पंबन मतिकुता एक ही नेशनल पार्क यहीं पे स्थित है दोस्तों। शांत घाटी और पेनियार वन्य जीव अभ्यारण्य दोस्तों यहीं पे स्थित है। दोस्तों यहाँ पर फूलों की, अ, फूलों की घाटी स्थित है। अगर बोला जाता है आपसे फूलों की घाटी, एक है फूलों का बाग, अगर फूलों की घाटी की बात किया जाता है दोस्तों तो बता देंगे फूलों की जो घाटी स्थित है वह आपका स्थित है दोस्तों उत्तराखंड में। अगर फूलों की बाग की बात करेगा या फिर फूल उद्यान की बात करेगा तो केरल में स्थित है। दोस्तों यहीं पर वन स्कूल वन आईएएस योजना स्टार्ट हुआ है, यहीं पर परिवर्तनम योजना स्टार्ट हुआ था। दोस्तों यहीं पर थाई एम त्यौहार और त्रिशूरपुर त्यौहार और एक तरह से ओणम भी यहीं का मुख्य त्यौहार है दोस्तों। सबरीमाला मंदिर यहीं पे स्थित है। स्कैन पीडिया ऐप लॉन्च यहाँ पे हुआ है दोस्तों, याद रखेंगे, जो कि सर्प के जारे से जानकारी देगी, है ना, याद रखेंगे दोस्तों। यहाँ पे लोक कला उत्सव 2021 शुरू हुआ था, सात दिन का कार्यक्रम था दोस्तों। दोस्तों यहीं पर अगर बात किया जाए तो परिवर्तनम योजना के साथ एक और योजना शुरू हुआ था, बड़े होटलों को उद्योग का दर्जा दिया गया था। अटकुल पोंगल उत्सव यहीं पे मनाया जाता है दोस्तों। दोस्तों यहाँ अगर बोला जाता है आपका राजकीय पशु क्या है यहाँ का, तो बता देंगे केरल, कर्नाटक, झारखंड तीनों का जो राजकीय पशु है पशु है वो हाथी है दोस्तों। दोस्तों यहाँ की लोकसभा की सीट 20 है, राज्यसभा की सीट 9 है और विधानसभा की सीट 140 है। दोस्तों याद रखेंगे एक नवंबर को केरल दिवस तो मनाया जाता है, इसके साथ बहुत सारे राज्यों का दिवस मनाया जाता है, जैसे उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, केरल और आंध्र प्रदेश। ये चीज़ें याद रखेंगे दोस्तों, है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए दोस्तों लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस कब मनाया गया है? तो बता देंगे यह दोस्तों मनाया गया है आपका अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस 29 मई को। ये चीज़ याद रखेंगे, 29 मई को अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस मनाया गया है। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाता है दोस्तों जो माउंटेन मैन के नाम से किसे जानते हैं, माउंटेन मैन के नाम से, तो बता देंगे दशरथ मांझी को माउंटेन मैन के नाम से जानते हैं। दोस्तों जो आपका एवरेस्ट स्थित है वो तो नेपाल में स्थित है ना, तो नेपाल में आपको पता होना चाहिए नेपाल का कैपिटल काठमांडू है। दोस्तों नेपाल के जो पीएम हैं इस समय केपी शर्मा ओली हैं, बहुत विवादित है इस समय। राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी हैं। नेपाल की राजधानी काठमांडू और नेपाल का जो मुद्रा है नेपाली रुपया। दोस्तों अगर बात करें माउंट एवरेस्ट को नेपाल में क्या बोला जाता है तो बता देंगे सागर माथा, और इसी को तिब्बत में बोला जाता है चोमा लुंगमा, चोमा लुंगमा। तो नेपाल और भारत के बीच अभी कुछ विवादित क्षेत्र थे, जैसे काला पानी, लिपुलेख, लिम्पियाधुरा, ये विवादित क्षेत्र थे। दोस्तों अगर बोला जाता है माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है तो बता देंगे आठ हज़ार आठ सौ उनचास मीटर। ये चीज़ें आप याद रखेंगे। चलते हैं कल के क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। दोस्तों इसका आंसर आप लोग दीजिए। दोस्तों कुछ बच्चे हैं कुछ दिन देखेंगे उसके बाद नहीं देखते हैं, तो ऐसा ना करें, आपके लिए बिल्कुल महत्वपूर्ण रहने वाला है। एग्जाम बहुत जल्द होगा तो आप लोग कंटिन्यूटी बनाए रखें अपना। हाल ही में गोल्ड स्टीवी अवार्ड 2021 किसने जीता है? तो स्पाइस हेल्थ ने जीता है। आज का क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अभिभावक मंत्रियों की नियुक्ति की है? दोस्तों इसका राइट आंसर आप जरूर बताएंगे। दोस्तों आज का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जीव विज्ञान की कुछ महत्वपूर्ण शाखाएं जैसे एपीकल्चर है, मधुमक्खी पालन के लिए जाना जाता है, सेरीकल्चर रेशम कीट पालन के लिए, पीसीकल्चर मत्स्य पालन के लिए, माइकोलॉजी कवकों का अध्ययन के लिए, फाइकोलॉजी शैवालों के अध्ययन के लिए, पोमोलॉजी फलों के अध्ययन के लिए, आर्निथोलॉजी पक्षियों के अध्ययन के लिए, इक्थियोलॉजी मछलियों के अध्ययन के लिए, एंटेमोलॉजी कीटों के अध्ययन के लिए, डेंड्रोलॉजी वृक्षों एवं झाड़ियों के अध्ययन के लिए, ओफियोलॉजी सर्पों का अध्ययन के लिए, सोरोलॉजी छिपकलियों के अध्ययन के लिए, सिल्वीकल्चर दोस्तों काष्ठी पेड़ों के संवर्धन के के लिए या फिर जंगल के लिए दोस्तों। इतनी बातें आप याद रखेंगे दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों आप शेयर जरूर करिएगा। दोस्तों आप डेली कंटिन्यूटी बनाइए। अब तो साइंस के भी क्लास स्टार्ट होंगे, हर वो टॉपिक जो आपके साइंस के लिए बिल्कुल महत्वपूर्ण आने वाला है, चाहे आप यूपी टेट की तैयारी करें, चाहे यूपीएसआई की तैयारी करें, चाहे रेलवे की तैयारी करें, सबके लिए। तो आप डेली कंटिन्यूटी बना लीजिए दोस्तों। और topic wise current affair भी आता है, आप उसे भी फॉलो करिए, जिससे कि आपको हर तरफ से मजबूती मिल सके दोस्तों। धन्यवाद।